Hello friends, foundation of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने भिन्न भिन्न तरह की जो हमारे कैरेक्टर्स और स्ट्रिंग्स होते हैं उनको आपस में पेस्ट करने की कोशिश करी थी, और आज हम इस लेक्चर में उसी का उल्टा करने जा रहे हैं। अर्थात अगर मुझे कोई एक स्ट्रिंग दी हुई है तो उसको मुझे किस प्रकार से भिन्न भिन्न हिस्सों में डिवाइड करना है, उनको स्प्लिट करना है, उसके बारे में सीखेंगे। अब कोई भी स्ट्रिंग अगर आप उसको स्प्लिट करना चाहते हैं तो यह आपको उसको बताना पड़ेगा कि किस किस जगह पर इसको स्प्लिट करना है। तो इस कार्य को आर में किस प्रकार से किया जाए और हम अपने कमांड को कैसे देते हैं और स्प्लिट करने के लिए जो आर को इंस्ट्रक्शन देना है उसको किस प्रकार से देते हैं, उसके बारे में आज हम इस लेक्चर में बात करेंगे। और मैं आपको आरंभ में बता दूं कि अभी तो जो मैं कह रहा हूं कि मैं खाली एक स्ट्रिंग को स्प्लिट करने का कार्य करूंगा, लेकिन मैं आपको एक, एक ऐसा उदाहरण आज लूँगा जिसके द्वारा आपको ये समझ में आएगा कि मैं कैसे किसी स्ट्रिंग को स्प्लिट करके मैं उसको एक न्यूमेरिकल मैट्रिक्स के फॉर्म में चेंज कर सकता हूँ। तो चलिए इस लेक्चर को आरंभ करते हैं और हम यहाँ पे कई प्रकार के उदाहरण लेंगे जिसके द्वारा हम आपको ये दिखाने की कोशिश करेंगे कि आर में हमारी स्प्लिटिंग किस प्रकार से होती है। तो चलिए इस लेक्चर को आरंभ करते हैं। ओके, सो अब देखिए आर सॉफ्टवेयर में कोई भी स्ट्रिंग है उसको अगर हमको स्प्लिट करना है तो स्प्लिटिंग हमारे आ, उसका कोई एक सिंगल कैरेक्टर है वहाँ भी हो सकती है और अगर कोई कैरेक्टर स्ट्रिंग है वहाँ भी हो सकती है। तो इस कार्य को करने के लिए हमारे पास कमांड होता है S T R S P L I T, जिसका मतलब होता है स्ट्रिंग स्प्लिट। अब स्प्लिट का मतलब तो आपको देखिए हिंदी में पता है, इसका मतलब क्या होता है, तोड़ना। अर्थात हम अपनी इस एक सेंटेंस को, एक स्ट्रिंग को हम भिन्न भिन्न जगह पर ब्रेक करना चाहते हैं। तो इसको देखिए, इस कार्य को करने के लिए हमारे पास हम अपना कमांड लिखते हैं S T R S P L I T और फिर पैरेंथेसिस में हम एक अपना जो भी स्ट्रिंग है उसको हमने यहाँ पे एक्स से दिया हुआ है, एक्स से लिखा हुआ है, जिसको मुझे स्प्लिट करना है उसको लिखते हैं। और उसके बाद में हमारा अगला ऑप्शन होता है स्प्लिट।
ये हमारा स्प्लिट ऑप्शन एक हमारा कोई एक एक एक्सप्रेशन होता है, कैरेक्टर होता है, जिसको हम डबल कोट्स में देते हैं और इसके द्वारा हम ये बताने की कोशिश करते हैं कि जो हमारी स्ट्रिंग एक्स के अंदर है उसको किन किन स्थानों पर स्प्लिट करना है, उनको कहाँ कहाँ पर ब्रेक करना है, राइट। तो ये जो हमारा स्प्लिट है ये हमारा कोई भी एक जो कैरेक्टर है या स्ट्रिंग है या हमारा एक रेगुलर एक्सप्रेशन भी हो सकता है, राइट। उसके बाद हमारे देखिए होता है, हमारा ऑप्शन होता है एक फिक्स। ये फिक्स भी हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल होता है। इसके हमारे दो ऑप्शन होते हैं, ट्रू और फॉल्स। और अगर हम इसमें देते हैं ट्रू तो ये जो हमारा स्प्लिट है ये हमारा एग्जैक्टली मैच होता है, अदरवाइज जो हमारा रेगुलर एक्सप्रेशन है उसके द्वारा स्प्लिटिंग होती है। तो चलिए इन बातों को समझने के लिए हम एक, एक उदाहरण लेते हैं। और इस उदाहरण में आप अगर देखने की कोशिश करिए, मैंने एक यहाँ पर एक स्ट्रिंग ली है एक्स, जिसको देखिए मैंने डबल कोट्स में लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि ये हमारा कैरेक्टर है। अब आप ज़रा सा ध्यान से पढ़ने की कोशिश करिए मैंने क्या लिखा है। मैंने लिखा है the syntax of paste is available in the online help. और उसके साथ में मैंने देखिए यहाँ पर कुछ एक ये इस तरह के कैरेक्टर लिखे हैं, एंड एक्सक्लेमेटरी साइन, जैसे देखिए ये लिखा हुआ है, राइट। तो इसी तरह के देखिए हमने ये जो कैरेक्टर्स मैंने जगह जगह लिखे हुए हैं। अब हम ये चाहते हैं कि जहाँ जहाँ पर हमारा ये एक्सक्लेमेटरी साइन लिखा हुआ है वहाँ से हमारा ये स्टेटमेंट ब्रेक हो जाए, अर्थात यहाँ से ब्रेक हो जाए, फिर जहाँ पे अगला एक्सक्लेमेटरी साइन लिखा है वहाँ ब्रेक हो जाए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये यहाँ पर ब्रेक हो जाए। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये यहाँ से ब्रेक हो जाए। उसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है तो देखिए यहाँ पर ब्रेक हो जाए। तो अगर मुझे यह कार्य आर सॉफ्टवेयर में अगर संपन्न करना है तो किस प्रकार से करेंगे, हम लिखेंगे S T R S P L I T और पैरेंथेसिस में लिखेंगे हम एक्स और उसके बाद लिखेंगे स्प्लिट और उसके बाद में डबल कोट्स में हम लिख देंगे ये अपना एक्सक्लेमेटरी साइन, जहाँ पर जहाँ से हम अपने इस स्ट्रिंग को स्प्लिट करना चाहते हैं। और उसके बाद हम इसको देखिए एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए हमारा जो आउटपुट ये आया है, ज़रा इस पर ध्यान दीजिए और हम आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आर ने किस प्रकार से कार्य किया है, राइट। अब ज़रा आप इसका पहला आउटकम देखिए, ये क्या है, द और एंड। और ज़रा सा इसको यहाँ से देखने की कोशिश करिए, जहाँ पर आपका पहला पार्टीशन हुआ है उसने आपको यहाँ पर ये लिख के दे दिया है कि ये आपका पहला पार्टीशन है।
उसके बाद में अब आप अगर देखेंगे जो अगला पार्टीशन आपका कहाँ पे हुआ है, इस एंड के बाद जहाँ तक कि उसको अगला एंड नहीं मिलेगा, ये आपका है सिंटैक्स और ये एंड कैरेक्टर। तो देखिए ये इसने आपको दूसरे स्थान पर दे दिया। उसी प्रकार से आप देखेंगे कि इसके आगे से हमारा कंट्रोल आगे बढ़ता है और यहाँ पे उसको मिलता है ऑफ और एंड। तो देखिए यहाँ पे इसने इसको ब्रेक किया है, तो देखिए ये वाला करेक्टर आपको यहाँ पर मिल गया। उसी प्रकार से आप अगर और आगे आएंगे तो आपको देखिए यहाँ पे मिल गया पेस्ट एंड। देखिए ये आपका यहाँ पे जो फोर्थ पोजीशन पे आपकी वैल्यू लिखी है, ये देखिए आपकी यहाँ से स्प्लिट हो गई। उसके बाद में आप जब आगे आएंगे तो आपको देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इज़, ये इस देखिए कहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पर जब आप एंड से आगे बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पर इसको मिल गया इस। उसके बाद जब आप आगे और आगे बढ़ते हैं तो देखिए आपको क्या मिल जाएगा, एंड अवेलेबल। इसके आगे देखिए ये आपका एक्सक्लेमेटरी साइन लगा हुआ है, तो देखिए ये आपको यहाँ पर मिल गया एंड अवेलेबल। और इसके बाद में आप अगर देखेंगे उसके बाद में कहीं पर कोई भी एक्सक्लेमेटरी साइन नहीं है, तो देखिए अगला आपका जो आउटपुट आ गया ये आ गया इन the online help. और ये कहाँ पे आ रहा है, देखिए ये and in the online help, right. तो इस प्रकार से आपने देखा कि जहाँ जहाँ पर आपने एंड लिखा था वहाँ पर आपकी स्ट्रिंग स्प्लिट हो गई और उसके भिन्न भिन्न तरह के हिस्से मिल गए और टोटल आपको यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात हिस्से मिल गए। अब इसी सेंटेंस को अगर हम फिर से लेते हैं, जैसे देखिए ये आपका स्क्रीन डॉट है इसी ऑपरेशन का, और अब हम इसी एक्सप्रेशन को फिर से लेते हैं और जिस जगह पर मैंने अपने इस स्ट्रिंग को स्प्लिट करने की कोशिश करी है उसको मैं चेंज करता हूँ, बदलता हूँ। तो देखिए मैंने यही कमांड लिया है, यही मैंने स्टेटमेंट लिया है और यही कमांड लिया है S T R S P L I T, और यहाँ पे लिखा एस, और स्प्लिट में मैंने खाली यहाँ पे ये कैरेक्टर चेंज कर दिया। पहले मैंने लिया था खाली एक्सक्लेमेटरी साइन, अब मैंने ले लिया है एंड और एक्सक्लेमेटरी साइन, दोनों हमारे एक साथ आने चाहिए। अब जरा से आपको इस अपने एक्स में देखना है कि ये सिंबल कहाँ पर आ रहा है। देखिए अब आप जब आप आगे बढ़ते हैं, देखिए पहला सिंबल आपका यहाँ पे आ रहा है, दूसरा सिंबल देखिए यहाँ पर आ रहा है, तीसरा सिंबल देखिए यहाँ पर आ रहा है, उसके बाद में जो आपका चौथा सिंबल देखिए यहाँ पर आ रहा है। अब उसके बाद में जरा से आप ध्यान दीजिए, ये क्या पांचवा सिंबल भी यहाँ पर आ रहा है? नहीं, ये तो गलत है। आपको चाहिए था एंड और एक्सक्लेमेटरी साइन, और यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सक्लेमेटरी साइन और एंड, तो ये आपका कंसीडर नहीं होगा, राइट। और जहाँ जहाँ से देखिए ये आपने साइन मार्क करे हैं वहाँ पर आपकी इसकी पार्टीशनिंग हो जाएगी। और ज़रा सा आप इसका अगर आउटकम देखने की कोशिश करिए तो देखिए आपका जो पहला आउटकम मिल गया, आपको मिल गया द, ये कहाँ से आ रहा है, ये यहाँ से आ रहा है।
आपका दूसरा जो आपका आउटकम था, देखिए कहाँ से मिल गया आपको ये सिंटैक्स, ये कहाँ से आ रहा है, ये देखिए यहाँ से आ रहा है। और उसी प्रकार से आप अपना देखेंगे जो आपका थर्ड है, आपका ऑफ कहाँ से आ रहा है, ये आपका यहाँ से आ रहा है। और उसके बाद में आप फिर देखेंगे पेस्ट, पेस्ट कहाँ से आ रहा है, जो उसके आगे लिखा हुआ है पेस्ट के देखिए यहाँ पर आ गया। अब पेस्ट होने के बाद में देखिए क्या है कि ये जो भी है इसके आगे कुछ भी नहीं है, तो ये ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा आपका एक साथ ही आ गया। अब आकर आप ध्यान दें, यहाँ भी मैंने लिखा हुआ है ये एक्सक्लेमेटरी साइन और एंड, लेकिन ये हमको इसकी हमको आवश्यकता नहीं है। हमको तो आवश्यकता है जहाँ पे हमारा लिखा हो ये एंड और एक्सक्लेमेटरी साइन उसी ऑर्डर में। तो देखिए ये जो आपका अंतिम हिस्सा यहाँ पे पूरा पूरा एक ही हिस्से में आ गया। और इसको आप कैसे पहचानेंगे, आप देखिए जरा सा डबल कोट्स की पोजीशन इसके अंदर यहाँ पे है पहली, और दूसरी देखिए यहाँ पर है, तो अर्थात ये हमारा एक ही स्ट्रिंग है। तो देखिए इन सभी केसेस में क्या हो रहा है कि आपका जो आउटकम आ रहा है वो एक स्ट्रिंग के फॉर्म में फॉर्म में आ रहा है। आपने एक स्ट्रिंग को स्प्लिट किया है और जो आपके उत्तर भी आ रहे हैं वो भी एक स्ट्रिंग है, राइट। देखिए और ये आपका इसका आपका स्क्रीनशॉट है। आप अगर देखेंगे यहाँ पे साफ-साफ देखिए आपका यहाँ पे ब्रेक हो गया, आपका यहाँ पर ब्रेक ब्रेक हो गया, आपका यहाँ पे ब्रेक हो गया, आपका फिर यहाँ पर देखिए ब्रेक हो गया और ये पूरा पूरा एक साथ आ गया, राइट। उसी प्रकार से अब हम जरा सा इसी स्टेटमेंट को हम यहाँ पर फिर से लिखते हैं। ये देखिए ये आपका एक्स स्टेटमेंट वही यही है, लेकिन अब हमने अपना जो स्प्लिट का कैरेक्टर है उसको बदल दिया। अब हमने यहाँ पे कर दिया एक्सक्लेमेटरी साइन और एंड। पहले मैंने क्या किया था एंड और एक्सक्लेमेटरी साइन, लेकिन अब हमने इसको कर दिया एक्सक्लेमेटरी साइन और एंड, जैसे ये लिखा हुआ है। अब आप जरा सा ढूंढने की कोशिश करिए कि इस स्ट्रिंग में जो आपने ऊपर लिखी हुई है एक्स, इसमें ये वाला कैरेक्टर कहाँ कहाँ पर आ रहा है, राइट। आप अगर देखेंगे आगे बढ़ेंगे देखिए आपको ये पहला आपको इनकाउंटर यहाँ पे होता है और उसके आगे कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। उसके आगे ये जो मैंने लिखा हुआ है इसके आगे एक्चुअली में ब्लैंक स्पेस है जो आपको यहाँ तो नहीं दिखाई पड़ी है, जब आप स्क्रीनशॉट में देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगी जैसे, राइट। तो जैसे आप अगर देखिए तो मैंने यहाँ पे देखिए मैंने ये एक ब्लैंक लिया हुआ है, राइट। तो अब ये क्या करेगा, ये इसी जगह पर इसको दो हिस्सों में ब्रेक कर देगा। तो आपको जो यहाँ पे आउटकम मिलेगा वो देखिए पहला आउटकम तो ये वाला मिल गया जो आपका यहाँ से आ रहा है, और दूसरा आउटकम आपका देखिए ये वाला मिल गया जो आपका यहाँ से आ रहा है। और इसका हमारा जो भी आउटकम आ रहा है इसको हमने एक वाई वेक्टर में स्टोर कर लिया है। अब ज़रा सा मैं आपको आगे बढ़ने के पहले ये दिखा दूँ कि इसका देखिए आउटकम किस प्रकार से आ रहा है। ये जो आ रहा है वाई, इसके आगे लिखा हुआ है डबल स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा हुआ है वन, तो अगर आपसे कहा जाए कि आपने जो अपना स्प्लिट किया है उसमें से किसी हिस्से को आप अगर कॉल करना चाहते हैं, एक्सेस करना चाहते हैं, तो उसको किस प्रकार से किया जाए। नियम हमारा बहुत ही सिंपल है। हम सबसे पहले अपना ये जो वेरिएबल का नाम है इसको लिखेंगे और उसके बाद में यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है डबल स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा हुआ है वन, उसको लिखेंगे। अब ये जो पहला हिस्सा है इसका हमारा एड्रेस है वन और दूसरा हिस्सा है इसका हमारा एड्रेस है दो, और ये और ये जो एड्रेस हमारे स्क्वायर ब्रैकेट में लिखे जाते हैं। तो अगर मुझे पहले हिस्से को कॉल करना है तो मैं यहाँ पे कर दूँगा, इसके आगे स्क्वायर ब्रैकेट में लिख दूँगा वन, और अगर दूसरे हिस्से को कॉल करना है तो हम लिख देंगे यहाँ पे वाई, और जो डबल स्क्वायर ब्रैकेट में हमारे लिखा है वन उसको लिखेंगे और उसके आगे फिर हम लिख देंगे जो अपना दूसरे हिस्से का हमारा एड्रेस है। तो यही कार्य देखिए हम, हम आपको यहाँ पे करके दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए जब इसको मैंने यहाँ पे लिखा y और डबल स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा वन और फिर लिखा वन, तो देखिए आपको जो पहला हिस्सा मिल गया। उसी प्रकार से जब आपने यहाँ पे लिखा y और डबल स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा वन, उसके बाद लिखा दो, तो आपको जो दूसरा हिस्सा है वो आपको यहाँ पे मिल गया। अब यहीं पर आप अगर मान लीजिए लिखते हैं y के साथ में डबल स्क्वायर ब्रैकेट में वन और फिर लिखते हैं थ्री, तीन, तो ये तीन में क्या उत्तर देगा आपको? तीन में उत्तर आपको दे देगा एन ए, अर्थात ये वैल्यू यहाँ पर अवेलेबल ही नहीं है। और आप अगर देखिए यहाँ तो खाली दो ही हिस्से हुए थे, तीसरा हिस्सा तो यहाँ पर है ही नहीं, तो ये क्यों आएगा? और उसी की जगह आप अगर अपने पहले वाले ऑपरेशंस में आप अगर देखेंगे यहाँ पर, तो जैसे कि वन के साथ में यहाँ पे वन बी है, टू बी है, थ्री फोर फाइव है, तो यहाँ पाँच हिस्से हैं, तो आप उन पाँचों हिस्सों को भी आप कॉल कर सकते हैं, राइट। तो देखिए यही आपका स्क्रीनशॉट है और जैसे आपने देखा कि यहाँ पर ये आपका दो हिस्सों में डिवाइड हो गया है, वन और ये हो गया टू, और जब आपने यहाँ पे इनको कॉल किया तो देखिए इसने आपके दोनों हिस्सों को यहाँ पे दिखा दिया और तीसरे हिस्से में इसने कर दिया कि एन ए, क्योंकि यहाँ पे दो ही हिस्से हैं। तो चलिए आगे बढ़ने के पहले हम आपको ज़रा सा इन ऑप्शंस को आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं और देखते हैं कि ये किस प्रकार से कार्य करता है। तो चलिए पहले हमने इस x को मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया, देखिए आपका x इस प्रकार से आ गया और उसके बाद में आपने जो अपना स्ट्रिंग स्प्लिट का कमांड है इसको आपने कॉपी कर लिया और जब एग्जीक्यूट किया तो देखिए इस प्रकार से आ गया। आपने यहाँ पे कहा कि इसी स्ट्रिंग को हम अपने एक्सक्लेमेटरी साइन पर ब्रेक करना चाहेंगे, उसको स्प्लिट करना चाहेंगे, तो देखिए जहाँ जहाँ पर ये एक्सक्लेमेटरी साइन था उसने आपको इसको इसको यहाँ पे ब्रेक करके दे दिया। अब इसी में अगर हम मान लीजिए यहाँ पर हम यहाँ पे खाली एक्सक्लेमेटरी साइन था, यहाँ पर मैंने कर दिया एंड और एक्सक्लेमेटरी साइन, तो आप देखेंगे ये हमारा यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। इसी प्रकार से आप इसको देख सकते हैं और जब इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए ये आपको आउटकम मिल जाएगा, राइट।
और इसी में आप अगर देखेंगे कि यहाँ पर आपके टोटल कितने हिस्से हुए थे, सात, और यहाँ पे कितने हिस्से हुए, पाँच, राइट। तो ये दोनों अलग अलग हैं। और इसी में आप अगर मान लीजिए आगे अगर आते हैं तो इसी में आप अगर यहाँ पे इसको एंड और अगर यहाँ पे कर देते हैं तो देखिए क्या आएगा, इसका जो आउटकम है हम इसको y के अंदर स्टोर कर लेते हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे y देखिए इस प्रकार से आ गया, राइट। तो अब इसमें से अगर आपको y का कोई एड्रेस अगर आपको कॉल करना अगर है तो आपने यहाँ पे लिखा वन वन और उसके आगे जो लिखा था वन ये आपने लिख दिया, जैसे कि ये ये था डबल स्क्वायर ब्रैकेट में वन और उसके बाद में ये वाला वन। तो देखिए ये आपको पहला पार्ट दे देगा। उसी प्रकार से आप अगर दूसरे हिस्से को देखना चाहते हैं तो ये आपको y डबल ब्रैकेट और लिख दीजिए टू ऐसे, तो आपको ये दूसरा पार्ट दे देगा। और इसी में आप अगर मान लीजिए थर्ड पार्ट को देखना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे लिख दिया तीन, तो तीन ने कह दिया एन ए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये तो एन ए है ही नहीं आपका, राइट। अब जरा सा आगे बढ़ने के पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ, ये जो मेरा आउटकम है मोड वाई, इसका हमारा मोड क्या है, देखिए क्या है, लिस्ट। अब हम चलिए आगे बढ़ते हैं और ज़रा सा आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल दे करके दिखाने की कोशिश करते हैं कि हम इस स्ट्रिंग स्प्लिट कमांड की सहायता से क्या-क्या कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक डेटा वेक्टर लिया है जिसका मैंने नाम दिया है डेट्स, और इसके अंदर मैंने चार तारीखें लिखी हुई हैं डेट्स। कौन कौन सी हैं? 24 जुलाई 2020, 25 अगस्त 2021, उसके बाद में 26 सितंबर 2022 और 27 अक्टूबर 2023। और हम क्या चाहते हैं कि हम इस डेट के द्वारा एक ऐसी मैट्रिक्स बनाना चाहते हैं जिसमें कि हमारे पहले कॉलम पे आ जाए ईयर, उसके बाद आ जाए मंथ और थर्ड कॉलम पे हमारा आ जाए डेट्स। अर्थात कुछ इस तरीके की, जैसे हमने लिखा कि 2020, 2021, 2022 और 2023। और मंथ में हमारा क्या आ जाएगा, सेवन, एट, नाइन और टेन, और डेट्स में क्या जाएंगी 24, 25, 26, 27। अब देखिए ये बहुत अजीब सा लगता है कि आप इस स्ट्रिंग से आप इस डेट को कैसे, डेट को आप किसी मैट्रिक्स में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले तो हमें अपने इस डेट्स को स्प्लिट करते हैं, और कहाँ पे स्प्लिट करते हैं, जहाँ पर हमारा लिखा हुआ है हाइफन। अब अगर हाइफन लिखा हुआ है तो आप देखिए कहाँ कहाँ पे हाइफन है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ, यहाँ और यहाँ, यहाँ। तो जब हम इसको यहाँ पर हम इसको स्प्लिट करेंगे तो देखिए आपको कुछ इस प्रकार का आउटकम मिल गया।
राइट। लेकिन आप अगर देखने की कोशिश करिए तो ये सारी की सारी वैल्यूज़ हमारी डबल कोट्स के अंदर हैं, अर्थात ये एक हमारा कैरेक्टर है और जो मैट्रिक्स में जो वैल्यूज़ होती हैं वो क्या होती हैं, न्यूमेरिकल होती हैं। तो अब दूसरा सवाल ये आता है कि इन कैरेक्टर्स को किस प्रकार से न्यूमेरिकल वैल्यू में बदला जाए। उसके लिए तो आपको पता है कि आपका कमांड होता है एज डॉट न्यूमेरिक आप इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन उसके पहले समस्या ये है कि ये जो आपका आउटकम है डेट एस पी एल टी जो आपने यहाँ पे स्टोर किया है, इसका आपने देखा कि इसका मोड क्या होगा, इसका मोड होगा लिस्ट। तो सबसे पहले आपको इसको अनलिस्ट करना होगा। तो उसके लिए हमने देखिए यहाँ पे क्या किया है, थोड़ा सा अक्लमंदी से काम किया है कि मैंने अपनी लिखी मैट्रिक्स और मैट्रिक्स में हमने लिख दिया N row equal to four, N col equal to three और जो हमारा वैल्यूज़ होंगी वो हमारी बाई रो होंगी, अर्थात रो वाइज अरेंज होंगी। और जो हमारा डेटा है इसको मैंने ये जो हमारा डेट एस पी एल टी का वेक्टर आया है ये वाला, राइट, इसको मैंने लिख दिया अनलिस्ट। तो आपको पता है कि लिस्ट कमांड से अपनी वैल्यूज़ को अनलिस्ट करने के लिए हमारा कमांड होता है अनलिस्ट। तो जब इसको मैंने अनलिस्ट किया तो इसने देखिए मुझको इस प्रकार की मैट्रिक्स दे दी। लेकिन इस मैट्रिक्स के अंदर भी आप देखेंगे कि ये सारी जो वैल्यूज़ हमारी हैं ये हमारी डबल कोट्स में है, अर्थात सारी वैल्यूज़ जो हमारी हैं ये हमारी हैं कैरेक्टर हैं। और जब लेकिन अगर कैरेक्टर हैं तो इसी मैट्रिक्स को हम किसी भी अपने मैथमेटिकल मैनिपुलेशन में इस्तेमाल ही नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए देखिए मैंने क्या किया, मैंने अपना जो भी हमारा ये आउटकम आया था, ये जो भी हमारा आउटकम पूरा पूरा आया हुआ है, इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया एस डॉट न्यूमरिक और उसके अंदर फिर मैंने जो भी हमारी वैल्यूज़ आई थी उसको मैंने कैरेक्टर को न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर लिया। और यही हमारा कमांड है n row equal to four, N col equal to three और by row equal to true. तो आप देखेंगे अब आपके जो यहाँ पर वैल्यूज़ मिल गई, इसके अंदर देखिए ये सारी सारी आपकी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ आ गई, राइट। और यही देखिए इसका आपका स्क्रीनशॉट भी है कि आपने यहाँ पे पहले लिया था, ये आपने लिया था लिस्ट, फिर आपका हो गया कैरेक्टर और फिर मैं करके दिखाऊंगा ये हो जाएगा न्यूमेरिकल। और फाइनली आपको देखिए एक यहाँ पर ये मैट्रिक्स मिल गई जो आपको यहाँ पे इस फॉर्मेट में आ रही थी, एक लिस्ट के फॉर्मेट में सारी सारी वैल्यूज़ थी। तो चलिए ज़रा सा इस कमांड को ज़रा हम अपने आर सॉफ्टवेयर में करके देखते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये किस प्रकार से कार्य करेगा ये। तो सबसे पहले चलिए हम अपने इस डेट्स कमांड को यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं और इस डेटा को तैयार करते हैं। तो देखिए क्या हो गई आपका डेट्स, राइट। अब इसके बाद में इसको हमको स्प्लिट करना है, तो इसको मैंने जहाँ जहाँ पे हमारे हाइफन साइन है वहाँ पर हमने इसको स्प्लिट कर लिया और इसकी जो वैल्यू आती है इसको देखिए मैंने डेट एस पी एल टी के अंदर स्टोर कर लिया, राइट।
अब आप अगर यहाँ पे ज़रा इसका मोड इसका करिए, डेट एस पी एल टी का देखिए क्या आ रहा है, ये ये आ रहा है लिस्ट। इसका मतलब है कि ये सारी वैल्यूज़ को आपको लिस्ट कमांड की जो कैरेक्टर्स स्टिक्स होती हैं उससे आपको फ्री करना है। तो उसके लिए हमने क्या किया, मैंने एक यहाँ पर मैट्रिक्स बनाई और साथ ही उस मैट्रिक्स के अंदर मैंने इन वैल्यूज़ को अनलिस्ट भी कर लिया। अर्थात जो हमारे मैट्रिक्स के एलिमेंट होंगे वो हमारे इस आउटकम के जो भी वैल्यूज़ हैं उसको अनलिस्ट करने के बाद में जो वैल्यूज़ आएंगी वह वह वैल्यूज़ होंगी। तो देखिए ये आपका आउटकम क्या आ गया, डेट मैट, इसमें इसके अंदर आपने स्टोर कर लिया। अब ज़रा सा इस डेट मैट का आप देखिए मोड क्या है, देखिए कैरेक्टर। अब इसी कमांड के अंदर जो आपने ये डेटा दिया हुआ ये आपका कैरेक्टर है, इसको आपने न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में कन्वर्ट करना है। तो आपने देखिए यहाँ पर कमांड यूज़ कर लिया एज न्यूमेरिक, और उसके बाद जब आप यहाँ पर देंगे तो देखिए इसने आपको ये जो आपने आउटपुट को स्टोर किया है डेट मैट्रिक्स में, देखिए इस प्रकार से आ गया। अब देखिए यहाँ तो आपके हर एक वैल्यू में डबल कोट लगे हुए थे, लेकिन यहाँ पे देखिए कोई भी डबल कोट नहीं लगे हुए हैं। और अगर आप अगर यहाँ पे अपना इस डेट मैट्रिक्स का मोड निकालने की कोशिश करें तो देखिए क्या हो जाएगा, न्यूमेरिक, राइट। अब तो आपने देखा हम हमने कहाँ से शुरू किया था और हमने अपनी इन वैल्यूज़ को जो हमारी लिस्ट के फॉर्मेट में थी और उसको भी मैंने स्प्लिट के बाद निकाला था, उसको मैंने एक न्यूमेरिकल मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर दिया, राइट। तो अभी आपको जैसे मैंने आरंभ बताया था कि जो हमारा स्ट्रिंग स्प्लिट कमांड होता है, ये हमारी जो स्ट्रिंग होती है उसको कैरेक्टर वाइज भी स्प्लिट करता है और ये स्ट्रिंग के अंदर भी स्प्लिट करता है। तो आपने देखा कि यहाँ पे मैंने ये जितने भी स्प्लिट करे हैं, देखिए ये, ये जो मैंने करे थे यहाँ पर, ये सारे सारे देखिए आपके स्ट्रिंग्स हैं, राइट, ये पूरे पूरे स्ट्रिंग्स हैं ये। अब हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि ये जो हमारा स्ट्रिंग स्प्लिट कमांड है ये हमारे इंडिविजुअल कैरेक्टर्स के ऊपर भी कार्य करता है। जैसे कि हम मैंने अपना यहाँ पे नाम लिखा S H A L A B H, और इसको हम इसके जो हर एक अक्षर है वहाँ से हम इसको स्प्लिट करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया split equal to double quotes, और डबल कोट्स में मैंने कुछ नहीं लिखा, खाली छोड़ दिया उसको, ब्लैंक स्पेस भी नहीं है, कोई स्पेस भी दी नहीं है। अब देखिए जब इसका आउटकम आएगा तो देखिए कैसा आ जाएगा। ये देखिए इसने इसको यहाँ पे हर एक अक्षर को उसने अलग-अलग स्प्लिट कर दिया, और यही देखिए इसका स्क्रीन शॉट भी है, राइट। तो अगर इसी कमांड को अगर हम आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करते हैं तो देखिए किस प्रकार से आपको आउटकम देगा। देखिए, राइट। और आप अगर देखेंगे देखिए यहाँ पे कोई मैंने मैंने खाली एक डबल कोट दिया, फिर डबल कोट दे दिया, इसके बीच में कुछ नहीं दिया हुआ है।
ओके, तो अब हम चलिए इस लेक्चर में यहाँ पर रुकते हैं। और आपने देखा कि ये एक बहुत ही आसान सा हमारा लेक्चर था जहाँ पर मैंने खाली एक ही कमांड की बात करी है कि हम अपने स्ट्रिंग को किस प्रकार से भिन्न-भिन्न हिस्सों में पार्टीशन कर सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने आपको आरंभ में कहा था कि ये सोचना थोड़ा कठिन होता है कि कोई भी स्ट्रिंग को स्प्लिट करके हम उसको किसी न्यूमेरिकल मैट्रिक्स में किस प्रकार से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये आपको मैंने यहाँ पे करके दिखाया, लेकिन ये सिर्फ खाली एक उदाहरण है। और इसके अंदर आपने देखा कि जो जो कमांड्स आपने अपना सीखे हुए हैं उन्हीं कमांड्स को एक लॉजिकल वे में आपने उसको यूज़ किया है और उसके द्वारा आप उसको इंटेलिजेंटली आप उसको प्रोग्राम करते चले गए। ये सारे सारे स्टेप जो आपको मैंने बताए हैं आप उसको किसी एक ही फाइल में लिख करके एक ही प्रोग्राम में भी आप लिख सकते हैं, तो आपको डायरेक्ट आउटकम भी मिल जाएगा। लेकिन अभी तो मैं आपको उसको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसीलिए कहते हैं कि जो भी प्रोग्रामिंग के अंदर आप किस प्रकार का लॉजिक इस्तेमाल कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम्पल में आपने देखा कि कोई ऐसा लॉजिक या कोई ऐसा कमांड नहीं था जो आपको नहीं पता था। यह सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं और किस प्रकार से प्रॉब्लम को सोचने की कोशिश करते हैं कि उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किस प्रकार से आएगा। तो अब इसके बाद आपकी बारी है, आप इस तरह के और भी उदाहरण सोचिए और उनके ऊपर प्रैक्टिस करिए, और जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे आप उतने ही अच्छे प्रोग्रामर बनते जाएंगे। तो इसी उम्मीद के साथ में कि आप और प्रैक्टिस करेंगे और एक अच्छे से अच्छा प्रोग्रामर बनने की कोशिश करेंगे, हम आपको अगले लेक्चर में मिलने फिर से आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।